नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 51 प्लस फोर मंथ की हो चुकी है। इनके हाथ में एक ऐसा माइनस पॉइंट आया है जो बहुत रेयर में होता है, धन रेखा पर, वो भी एक छोटा सा यव साइन। मैं कब से इनका हाथ लेकर बैठा था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रही थी और एक आध फोटो में वो दिख दिखा। एक छोटा सा यव भी जीवन में इतनी खराबी लाता है, चाहे वो माइंड लाइन पर यव साइन हो, चाहे वो धन रेखा पर हो, इतना प्रॉब्लम क्रिएट होती है व्यक्ति के जीवन में। जिस व्यक्ति के जिसने भुगता रहता है उसी को पता होता है। अब वो यव साइन कहाँ तक है, कब तक है, वो सारी चीज़ों को हम देखने की कोशिश करेंगे। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी सीधी रेखा हो तो व्यक्ति समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम स्क्वेरिश पाम है तो व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाता है। फर्स्ट फैलेंज पता नहीं चल रहा है नुकीला है कि नहीं, पर सेकंड फैलेंज नॉर्मल है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मध्यम मांसल है तो कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते होंगे और कभी-कभी स्ट्रांग बन के रहते होंगे। उंगलियां पाम के मुकाबले छोटी है तो फास्ट काम करने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना अच्छी खासी रहती है। और सूर्य की उंगली बड़ी है, ये व्यक्ति की हिम्मती स्वभाव शो करती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी है तो ऐसे लोग आराम से ले सकते हैं। यहाँ पर देखें तो ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुँच रही, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में कमज़ोर रहते हैं। पर इनके यहाँ पर money triangle भी है, पर कोई भी यव साइन money triangle वाला मनी मैनेजमेंट में एक्सपर्ट रहता है, पर एक यव साइन इतनी डेंजर साइन है कि बहुत कुछ खराबी कर देता है जीवन में। जो जमा पूंजी होती है वो भी छीन लेता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बुध पर्वत थोड़ा सा यहाँ से दबा तो नहीं बोलूँगा, बहुत खुल कर नहीं है, यानी एकदम उभार नहीं है, पर ये पार्ट उभार है तो व्यक्ति छोटा भी काम करे तो उसे मन करता है कि मेरा नाम होना चाहिए। और यहाँ पर बहुत सारी लाइन है, ये व्यक्ति को सुंदरता भी देती है, दो चार भाषाओं के जानकार भी होते हैं, वाणी भी मीठी होती है, ये सारा प्लस पॉइंट व्यक्ति को मिलता है।
सन माउंट पर अगर देखें तो यहाँ पर एक क्लियर कट फिश साइन नज़र आ रही है। तो जो भी पैसा, इनकी धन रेखा बहुत ज़्यादा अच्छी तो कभी नहीं थी, पर इसी साइन के कारण ये ग्रोथ पा रहे होंगे। और एक आध जगह पर आभास हो रहा है, पर कंफर्म इन्होंने गिव अप कर लिया। यहाँ पर एक आभास सा हो रहा है, एक इस जगह पर और एक यहाँ पर कुछ पॉजिटिव हो सकता है। पर इनको मैंने इनकम के सोर्स पूछे थे, यानी पर वो मैच नहीं हुए, तो ये मेरे हिसाब से होनी नहीं चाहिए। पर तकदीर कब चेंज होती भरोसा नहीं होता। कोई ख़राब समय जाना और अच्छा आना हो तो भी बहुत बार साइन आ जाती है। पर इन्होंने गिव अप कर लिया, इन्होंने कहा कि लॉकडाउन खुल गया है, अब काम धंधे में ध्यान देते हैं, नहीं तो इनको भी यहाँ पर है कि नहीं पता चल जाता। यहाँ पर बढ़िया विद्या रेखा बनी हुई है, तो ऐसे लोगों को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण लोग पूछ पूछ कर भी काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। इनकी सारी लाइनें लगभग सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। ऐसे लोग या तो किसी और का प्रोडक्ट बेचना या किसी और को सेवा देना, अगर कोई प्लांट भी हो तो जॉब वर्क करना, इस तरह के कार्य करते हैं, या विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है। तो ये दो तीन में से कोई ना कोई कार्य ऐसे लोगों का होता है जीवन में। एक लाइन जुपिटर की ओर भी जा रही है, तो ये भी एक सर्टन एज के बाद ये भी काम देगी इनको जीवन में। चार बेनिफिट मिलती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला जो इनकी शादी नहीं की है इन्होंने, और चौथा लाभ जो भी कार्य करते हैं बड़े स्तर का। तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते हैं, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। अब इनकी एज पचास के ऊपर हो चुकी है, तो जब फेट लाइन पर आऊँगा तब विस्तार से बताऊंगा कि क्या इनके हाथ में दिख रहा है आगे चलकर। jupiter mount बहुत ख़राब है, शादी हो भी गई होती तो भी पति पत्नी के बीच में मनमुटाव रहता था आपका।
क्योंकि ये टिल्टेड है, पूरा शनि पर्वत पर ही घस रहा है। तो ऐसे लोगों को पारिवारिक समस्या भरपूर रहती है। और एक लाइन है, ये व्यक्ति को धार्मिक भी बनाती है और palmistry एस्ट्रोलॉजी इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान भी जाता है। और बीच बीच में छोटी लाइनें भी दिख रही है, तो मल्टीपल इनकम के सोर्स भी क्रिएट होते हैं। अंदरूनी मंगल देखे तो व्यवस्थित है, तो शारीरिक ऊर्जा व्यक्ति में अच्छी पाई जाती है, मध्यम से अच्छी रहेगी इनकी। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है, तो जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और ये लाइन भी बहुत बार इंपोर्ट एक्सपोर्टरों के हाथ में पाई जाती है। अब मुझे इनका कामकाज क्या है वो पता नहीं। चंद्र पर्वत भी अच्छा है और यहाँ पर भी कोई साइन दिख रही है कि नहीं, नहीं कोई साइन नहीं दिख रही, केवल एक क्रॉस दिख रहा है। व्यक्ति को जीवन के प्रति नेगेटिव फीलिंग देती, यानी हमेशा डर लगा रहता मैं जहाँ पर हूँ वहाँ से नीचे गिर गया तो। पर चंद्र पर्वत अच्छा है तो विदेश में जाने का लाभ भी मिलेगा। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, अच्छे परचेसर होते हैं, निर्णय शक्ति भी अच्छी होती है और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। प्लस ये लाइन अगर जॉइंट होती होगी तो ये कंप्लीट money triangle है, तो ये बेस्ट चीज़ है। पर एक यव साइन ने इस money triangle को भी डिस्टर्ब कर दिया होगा। यव साइन बहुत बुरी चीज़ है, बहुत बुरी चीज़। शुक्र पर्वत व्यवस्थित है, ना ज़्यादा उभार ना ज़्यादा दबा हुआ, जैसी लाइफस्टाइल चाहिए वैसी व्यक्ति व्यवस्थित जीवन जीता है। अब इनकी हृदय रेखा को देखें तो हृदय रेखा थोड़ी सी शुरुआत में आई थिंक यहाँ से और दूसरे फोटोग्राफ में भी देखने की कोशिश करते हैं कहाँ से ऑपरेट हो रही है, जुपिटर से ही ऑपरेट हो रही है। और थोड़ी सी मंगल की तरफ भी देख रही है, तो थोड़ा सा शुरुआती जीवन में गुस्सा रहा होगा क्योंकि मंगल की तरफ देख रही है और थोड़ी सी डार्क लग रही है हृदय रेखा, तो झंझटों भरा जीवन रहता है, आपाधापी लगी रहती है जीवन में, पर्सनल लाइफ इतनी उत्तम तरीके से नहीं जी पाता। और यहाँ पर फ्लड लाइन भी है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब माइंड लाइन पर देखें तो यहाँ से निकल रही है माइंड लाइन, ये इनकी रिलेशन लाइन है, तो मंगल के क्षेत्र से निकलती है, तो ऐसे लोग प्लानिंग ज़्यादा बनाते और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहती है, इम्प्लीमेंट नहीं होती।
और ये चलकर सीधी चलकर आगे बढ़ रही है और थोड़ी सी ऊपर की तरफ देख रही है। तो ऐसे लोग पैसा कमाने में कोई ना कोई खासियत होती ही है इनके पास, क्योंकि ऊपर की तरफ देख रही है। और कोई और फोटो में माइंड लाइन को व्यवस्थित देखते हैं। ये भी थोड़ी सी मोटी है तो टेंशन भरा जीवन तो रहता ही होगा। तो सारी माइंड लाइन मोटी है टोटल, तो ऐसे लोगों को प्रेशर भरा जीवन रहता ही है। सेम हृदय रेखा भी ऐसी मोटी है, दबाव रहता ही है जीवन में। अब इनकी जीवन रेखा को देखें, ये लाइन 22 के आसपास कोई ना कोई संयोग बने होंगे और ये जानकारी इन्होंने ही मुझे दी है। 18 के आसपास, 17-18 के आसपास, 22 के आसपास और 34-35, और हर जगह संकेत दिख रहे हैं इनके। ये देखिए एक लाइन, ये बाईस माइनस चार, ये लाइन यहाँ पर भी संयोग बने होंगे। फिर मैं 34 वाला संयोग भी दिखाऊंगा। फिर उसके बाद ये 27 के आसपास इनको एक रेखा ने काटा, तो कोई ना कोई रुकावट भी इनको जीवन में आई होगी उस पीरियड में। 32 के आसपास एक ऑफशूट जा रहा है, अगर इसको ऑफशूट ना गिने, इनको जीवन रेखा ही गिने, तो यहाँ पर इस ऑफशूट को गिन सकते हैं हम। तो 32 के आसपास एक ऑफशूट भी इनको मिला है, तो कोई ना कोई अच्छी वस्तु भी इनके जीवन में हुई होगी उस पीरियड के आसपास। फिर यहाँ पर देखें तो ये देखिए एक पतली सी लाइन जा रही है जो यहाँ पर टच कर रही है। इस लाइन ने इनके जीवन में कोई व्यक्ति आया होगा, पर इनका jupiter mount खराब होने के कारण ये उस स्टेज तक नहीं पहुंच पाए होंगे। फिर ये 36 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा, तो कोई ना कोई रुकावट आई होगी। 38 के आसपास एक ऑफशूट दिख रहा है। फिर 41 में एक राहु रेखा दिख रही है। 44 के आसपास यात्रा रेखा दिख रही है।
Forty two, forty two, forty three और ये फोर्टी फोर के आसपास ऑफशूट है और एक फोर्टी सिक्स में राहु रेखा है। उसके बाद देखें तो फिफ्टी के आसपास एक छोटी सी राहु रेखा है। उसके बाद फिफ्टी फोर में छोटी सी राहु रेखा है और लगभग इनके घर से भी रिलेशन, यानी घर भी लगभग इनके हाथ से चला गया, ऐसा मुझे जहाँ तक याद है यहाँ पर। और मैं उस पर भी आऊँगा। Fifty, fifty four, fifty eight, sorry वापस आता हूँ, ये आ गए हम इस कट पर आ गए हम चौंतीस के बाद छत्तीस, छत्तीस में ये लाइन में काटा, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के बाद थर्टी एट के आसपास ऑफशूट, फिर फोर्टी वन, फोर्टी फोर में यात्रा और ये ऑफशूट फोर्टी थ्री के आसपास और फोर्टी फोर में ऑफशूट और फोर्टी सिक्स में राहु रेखा और फिर एक छोटी सी राहु रेखा ने काटा पचास के आसपास। फिर उसके बाद फिफ्टी फोर में एक राहु रेखा ने काटा, फिफ्टी फोर के बाद फिफ्टी एट और सिक्सटी टू, इतनी राहु रेखाएं इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। पर इतनी बड़ी राहु रेखाएं नहीं है जिसके कारण इनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमों का सामना करना पड़े। ये तो दिख रही है, इसके लिए मैं बता रहा हूँ, बाकी ढूंढनी पड़ रही है। बहुत मामूली सा कट है जीवन रेखा पर, जिसका जिक्र न भी करूँ तो चले। तो राहु रेखा इनका प्रॉब्लम नहीं है। और money triangle जब इस तरह का हो, अगर ये ओपन भी हो और इतनी बारीक सी राहु रेखा हो तो उससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता। अब देखिए, इंक लगने के बाद भी हर जगह जहाँ जहाँ बीच बीच में कमजोरी भी रही है, पर थ्रेड दिख रहे हैं, फिर भी इनके जीवन में तकलीफें आई। अब वो क्या कारण है इस फोटोग्राफ में नज़र आ रहा है। पहले इनके प्रॉब्लम पर ही चलते, फिर इनका ओवरऑल धन रेखा कैसी चली उस पर चलते। ये देखिए, इस जगह पर ये 49 से लेकर ये देखिए एकदम बारीक लाइन से, इतना कर्सर भी चलेगा कि नहीं मालूम नहीं। ये यहाँ पर यव बन रहा है धन रेखा पर ही, इस पार्ट में, क्योंकि इतना छोटा कर्सर चल नहीं रहा है। इस पार्ट में ये यव बन रहा है। ये व्यक्ति को फिनिश कर देता है आर्थिक रूप से, सब कुछ मिट्टी पलित हो जाता है। है छोटा सा ही, ये एज होगी इसकी लगभग 53 तक है, पर इतने से यव ने इनके जीवन में बहुत माइनस पॉइंट कर दिया होगा, बहुत ज़्यादा आर्थिक रूप से तो अच्छा खासा माइनस पॉइंट कर दिया होगा। और मैं तो इनको फोटो के लिए, लॉकडाउन के लिए काम के प्रति लगन लगाई, मैं तो कहूँगा कि आप इस पीरियड तक एकदम शांत हो जाइए, नहीं काम करोगे तो चलेगा, क्योंकि ये यव साइन बहुत डेंजर होती है। ये देखिए कितनी मामूली सी, और उसमें गरीबी में आटा गीला, ये बहुत बड़ा झटका लगा होगा इनको, लगभग 50 के आसपास, क्योंकि कोई भी लाइन जब इस तरह से काटती है, सीधी काटती है तो नष्ट होता है, और इस तरह से काटती है तो एक तरह से पतन जैसी स्थिति आती है। हाँ, अगर ये हृदय रेखा से निकले तो ये इन्वेस्टमेंट होता है, पर ये लगभग कट है तो ये गरीबी में आटा गीला। ये देखिए कितना मामूली सा यह साइन है। ये तो इस फोटोग्राफ में दिख गया, नहीं तो मेरे को इनका प्रॉब्लम भी समझ में नहीं आता कि क्या प्रॉब्लम है। ये यहाँ तक इनको प्रॉब्लम रहेगी इस पीरियड तक, अप टू 53 तक रहनी चाहिए, प्लस माइनस छः महीना। और उसके बाद ये लाइन सीधी चलकर अप टू 58 तक चल रही है। उसके बाद ये लाइन सपोर्ट करेगी, ये दूसरे फोटो में अच्छी लग रही है। यहाँ पर कोई ना कोई नया काम चालू होगा इनका, और फिर इसमें भी डिस्टर्बेंस आएगा 58 के आसपास, 59 या 58 के आसपास। ये दो साल खराब जाएंगे और फिर वापस इनको ग्रोथ मिलेगी। और ये जो वर्तमान में काम कर रहे हैं ये लगभग 58 तक में ड्रॉप कर देंगे और कोई नई लाइन मिलेगी और बीच में वापस इनका अच्छा समय नहीं आएगा। और ये लाइन वापस उसी समय 60 के आसपास या 61 के आसपास और कोई इनकम के ग्रो सोर्स क्रिएट करवाएगी।
अब इनकी अगर दूसरी धन रेखा पर देखें तो ऐसी दमदार देखिए, यहाँ तक 29 तक इतनी कोई दमदार थी नहीं। उसके बाद भी मैं कोई इस धन रेखा को बहुत दमदार गिनूंगा ही नहीं। हाँ, केवल इधर थ्रेड ज़्यादा दिख रहा था, वो इस फोटोग्राफ में दिख रहा है, इस फोटोग्राफ में यहाँ पर दिख रहा है। तो ये यव साइन चालू होने के पहले इनको प्रोग्रेस भी अच्छी मिली होगी। उसके पहले तो देखिए धन रेखा में ऐसा कोई दम ही नहीं था। और यहाँ पर कट लगा 37 के आसपास। अब ये इन्वेस्टमेंट का कट है या कट है वो हम आगे चलकर देख लेते। एक कट लगी इनको 40 के आसपास भी, एक कट 41 के आसपास भी लगा, और उसके बाद भी ऐसे छोटे-छोटे है ही है, पर चाहिए वैसी धन रेखा थी नहीं जो दमदार चाहिए, पर फिर भी साइन थी तो पैसा कमा रहे थे। पर ये कंडीशन इनके हाथ में। अब ये फोटोग्राफ में देखिए यह साइन दिख ही नहीं रही है, पर इस फोटोग्राफ में वो दिख गई, नहीं तो मैं इनका कारण भी ना जान पाता कि इनके साथ ऐसा क्या हुआ। ये बहुत बुरी कंडीशन में व्यक्ति के जीवन में रहती है। 49 के आसपास से चालू हुई, 50 के आसपास ये कट लगा और ये यहाँ तक रहेगा यव 53 तक। तब तक ये जितना शांत रहेंगे, बिजनेस में ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मेरी तो यही सलाह है इनसे। और ये भी अगर हृदय रेखा से निकलता है तो इन्वेस्टमेंट कराता है, नहीं तो ये भी अच्छा खासा आर्थिक नुकसान देता है 37 के आसपास। दो कट थे, एक ये और एक ये कट। तो आशा रखता हूँ इनके प्रश्न का जवाब इनको मिल गया होगा। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।